Uttar Pradesh में चुनावी बेला शुरू होने के बाद से कौन किस तरफ जाएगा यह कहना किसी ज्योतिषी के भी बस की अब बात नहीं रह गई है। जहां देखिए वहां ही परिवर्तन दिखाई दे रहा है, उछल कूद शुरू हो गई है। कल से एकाएक घोषणा थी कि कल से जो है अखिलेश यादव की विजय यात्रा के सामने शिवपाल यादव सामाजिक परिवर्तन यात्रा शुरू करेंगे। इसकी घोषणा कुछ दिनों पहले से थी, कल बाकायदा घोषणा हुई और आज उसकी यात्रा शुरू भी हो गई। शिवपाल यादव आज सामाजिक परिवर्तन यात्रा मथुरा से शुरू कर चुके हैं। लेकिन पेंच यहाँ नहीं है या दिलचस्पी यहाँ नहीं है, दिलचस्पी यहाँ है कि कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता प्रमोद कृष्णन से गदा लेने का क्या चक्कर है। आखिरकार शिवपाल यादव के पास क्या अपना गदा नहीं था जो यात्रा शुरू करने से पहले उधार में कांग्रेस का गदा लेकर यात्रा पर निकल रहे हैं? यह एक राजनीतिक सवाल है, इसका जवाब आने वाले कुछ दिनों में संभवतः मिल जाएगा। लेकिन कहा यह जा रहा है कि उनका रुझान, चूंकि सीधी बात अखिलेश यादव ने सुनी नहीं, शिवपाल ने खुला निमंत्रण दिया था अखिलेश यादव को कि या फिर आप मुझे अपने यहां शामिल करें, नहीं तो मैं कहीं का कहीं चला जाऊंगा। तो शायद अब शिवपाल यादव कहीं के कहीं जाने के मूड में हैं। ऐसे में पिछली दफा तो बीजेपी का उन्हें एजेंट कहा जा रहा था, लेकिन इस बार वह प्रमोद कृष्णन यानी कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं प्रमोद कृष्णन, उनसे गदा ले रहे हैं और उनसे गदा और आशीर्वाद लेने के बाद सामाजिक परिवर्तन यात्रा Uttar Pradesh में अखिलेश यादव के चाचा शिवपाल यादव ने शुरू की है। शिवपाल यादव को अगर आप याद करें तो ये वो नेता हैं जिन्होंने अखिलेश का जो गुब्बारा था या जो एक व्यक्तित्व बढ़ रहा था पिछले यूपी चुनाव में 2017 में, उस समय फुस करने का काम किया था और यादव वोट बैंक का बंटवारा भी हुआ था। ऐसे में आने वाला जो चुनावी वर्ष है 2022, उसमें क्या होगा यह कहना अभी तो मुश्किल है, लेकिन इतना तो साफ है कि वह अब किसी न किसी पार्टी के पाले में जा रहे हैं और जैसा कि माना जा रहा है कि वह कांग्रेस में अपनी जगह, दखल की जगह मांग रहे हैं और जैसी कि उम्मीद है बार्गेनिंग करते हैं शिवपाल यादव, और वो कर ये रहे होंगे कि वो हो सकता है कि अगर कांग्रेस की सरकार बनती है, खुदा न खास्ता ये संयोग अगर यूपी में बन जाता है, तो हो सकता है कह रहे हों कि हमें उप मुख्यमंत्री पद का दावेदार माना जाए, अगर इस पर कांग्रेस तैयार हो जाती है। हालांकि कोई भी विश्लेषक ये बताने और मानने को तैयार नहीं होगा कि कांग्रेस की भी कोई संभावना है Uttar Pradesh में। खैर, इस बीच सबसे बड़ी जो बात यह है कि अब उनकी यात्रा शुरू हो चुकी है और अखिलेश यादव भी अपनी यात्रा कल शुरू कर चुके हैं। ऐसे में आमना और सामना चाचा भतीजे का न सिर्फ चुनावी जमातों में हो रहा है, बल्कि आमना और सामना लगातार राजनीतिक गलियारों में भी चल रहा है। और ऐसे में प्रमोद कृष्णन का गदा देना ये एक सवाल तो बनाता ही है कि क्या भविष्य में भी, आने वाले समय में भी, जैसा कि विपक्ष के चाहने वाली जनता ये चाहती है कि कांग्रेस और सपा एक हो जाएं अगले चुनाव में और चुनौती दे बीजेपी को, वह होते हुए कहीं से दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि प्रमोद कृष्णन का गदा अगर शिवपाल ले लेंगे तो जाहिर तौर पर टीपू नाराज हो जाएंगे। न गोदी मीडिया, न विरोधी मीडिया, न इसकी मीडिया, न उसकी मीडिया, हम हैं जनता की मीडिया जनज्वार। जनज्वार की हर खबर को जन जन तक पहुंचाने के लिए Facebook पेज को फॉलो करें, शेयर करें।